नमस्कार, good morning. DAINIK STATE SAMACHAR के प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया संस्थान की ओर से मैं हरबंस नागो के आप सभी का करता हूं स्वागत। और आज जुलाई महीने का आंकड़ा अब दो आ गया है, यानी कि एक से नौ जुलाई तक सिंगल आंकड़ा था और एक से नौ अब डबल आंकड़ा हो गया है। मीन्स आज 10 जुलाई है और सावन का महीना भी है और ऐसे में जम्मू कश्मीर पूरे देश का इस समय केंद्र बिंदु बना हुआ है कई कारणों से। उसमें प्रमुख कारण है वार्षिक बाबा अमरनाथ यात्रा, जो दो महीने की बाबा अमरनाथ श्राइन बोर्ड के अधिकारियों, जिसके चेयरमैन उपराज्यपाल महामहिम मनोज सिन्हा है, उन्होंने किया था। यात्रा को लगातार तीसरे दिन भी विघ्न पड़ा है क्योंकि भारी बरसात है और आज तो दर्शकों बहुत बड़ा एक भूकंप भी आया है, मगर जो भूकंप है वो उसके लिए भी बात करूंगा। वो सुबह पांच बजकर अठतीस मिनट चौवन सेकंड पर चिनाब वैली की तरफ आया है और इसका केंद्र बिंदु जिला डोडा का ठाठरी रहा है, जहां प्रेमनगर, टुकुली, कलार, शिवापुल, चतोरी, न्यू ठाठरी इस तरफ रहा है। फिलहाल अभी तक कोई ऐसी जानकारी नहीं मिली है जिसके लिए हमें बहुत ज़्यादा और दुखदाई होना पड़े, यानी कि कोई जान माल के नुकसान की अभी खबर नहीं है, अभी विस्तार पूर्वक जानकारी नहीं हुई है। इधर जबरदस्त बारिश जो है न केवल जम्मू कश्मीर में पूरे देश में है और इसीलिए पूरे केंद्र सरकार भी बहुत चिंतित हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित, अमित सिन्हा ने, अमित शाह ने पहले पंजाब, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर और एलजी जो जम्मू कश्मीर के हैं उनसे बात की है, क्या-क्या पोजीशन है। बारिश के कारण पूरे देश में जहां रुकावट आई है वहां पर वार्षिक बाबा अमरनाथ की यात्रा में भी काफी विघ्न पड़ा है और यहां तक कि यात्रा कल थोड़ी सी बालटाल से चली थी, मगर अभी भी हालात कोई ज्यादा ठीक नहीं है। बारिश के कारण अगर देखें जम्मू कश्मीर ही नहीं, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, दिल्ली और भी जगहों पर, खास करके देवभूमि हिमाचल में हालत भी बद से बदतर हुए पड़े हैं। बारिश के कारण नोएडा और गुरुग्राम में आज स्कूल काफी बंद रहेंगे। गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का हिस्सा है, यहाँ पर भी 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। उत्तर भारत के कई पहाड़ों, पहाड़ों की हम बात करें, खास करके जैसे आपको बता रहा हूँ हिमाचल की बात है, भारी वर्षा होती रही है और आज भी यही संभावना है। 24 घंटों में अभी और भी ज्यादा बारिश की बात की है। प्रशासन ने इस विपदा की घड़ी में जो वार्षिक बाबा अमरनाथ की यात्रा सुचारू में विघ्न पड़ा है, कई अच्छे साहसिक कदम उठाए हैं। अब जगह नहीं रही है इस समय, जो भगवती नगर है ट्रांजिट कैंप है और इसलिए उसको बंद कर दिया गया है, उसमें और यात्री नहीं आ रहे हैं। और इसके साथ साथ ही जम्मू डिवीज़न के जो डिविजनल कमिश्नर है श्री रमेश कुमार, उन्होंने पूरी नज़र रखी हुई है और इसी के तहत जिला सांबा के सात केंद्रों में यात्रियों को ठहरने की व्यवस्था की गई है। दर्शकों, इसी कार्यक्रम में आप अवगत आपको होगा, करवाता चलूं। कल ही मैंने इस बारे में बताया था कि जम्मू डिवीजन का जिला सांबा, जिला कठुआ, जिला जम्मू, ये पहले ही अलर्ट हैं। यात्री जम्मू आएंगे तो ज़रा मुश्किल होगी, इनको अलग अलग ठहराने की व्यवस्था की गई है और ज़्यादा ठहराने की व्यवस्था जिला सांबा में की गई है। जिला सांबा के डिप्टी कमिश्नर सहित वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, बाकी सब जो हैं वो ऑन the toe है, वो इन्होंने अलग अलग जगह की इंतज़ाम किए हुए हैं और कई ऐसे सेंटर बनाए हैं। यहाँ तक कि और ज़्यादा दिक्कत ये आई है कि यात्री चार रेलगाड़ियाँ जो जम्मू से, उधमपुर से भारत के अलग अलग हिस्सों में जानी थी, वो भी नहीं जा पाए, तो उनका भी सारा रश जो है, इनमें तीन तीन ट्रेनें जम्मू से चलती चली चलनी थी कल और एक उधमपुर से चलनी थी कटरा से, वो नहीं चली। इससे कटरा में और जम्मू में रेलवे स्टेशनों पर भी बहुत ज़्यादा लोगों की, यात्रियों की भीड़ हो गई है। अगर उधर बात करें, लगातार पंजाब के घग्गर रिवर जो है वो भी लगातार बढ़ रही है और वहां पर 2.5 फीट अबव डेंजर मार्क के जा चुका है। और इसी तरीके से यहाँ पर प्रशासन ने एक और कदम इसलिए उठाया है बचाने के लिए, जो तवी रिवर फ्रंट है उसका काम रोक दिया गया है और एक अच्छा कदम उठाया गया, पहले ही वहां से मशीनरी उठा ली गई। आपने देखा होगा कि जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर जो मशीनरी होती है, कभी बड़े बड़े बुलडोजर कुछ वो दब जाते हैं, एकाएक जो भूस्खलन का आता है वो पहले ही इन्होंने कर लिया है, मशीनें वहां से हटा दी गई हैं। और जो हम वहां पर आर्टिफिशियल झील यानी कि कृत्रिम झील बन रही थी उसका भी काम रोका गया है। जियापोता एक धार्मिक स्थल है, गुरुद्वारा साहब भी है इसमें अखनूर में, और वहां पर जो आम अस्थियां जो हैं वहां पर प्रवाहित की जाती है, मगर जियापोता घाट की जो सीढ़ियां हैं वो पूरी तरीके से डूब चुकी हैं। परगवाल हर साल इसकी चपेट में आता है, कुछ चेनाब दरिया इधर से जब आगे जाता है। परगवाल में बहुत से जो गड़खाल हैं, फत्तू कोटली है, इनके नागरिकों को कई जगह सेफ जगह कर दिया गया है। जहां तक खबर आ रही है, फिर सांबा की बात करूं, पैंतीस सौ से ज्यादा यात्रियों को ठहराया गया है। और इधर एक बार फिर से सिंह is a king, एक बार फिर साबित किया है, सिंह is always king. कल प्रशासन ने इंतजाम बहुत किए, इसके बावजूद भी गुरुद्वारों साहब के लंगर खोल दिए गए हैं। और प्रमुख जो जीवल चौक के पास चांद नगर में माई चांद कौरा समाधि है, गुरुद्वारा साहब है, वहां पर लंगर खोल दिया गया है। और आरटीए के कार्यकर्ता और गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के पदाधिकारी बलविंदर सिंह ने इस पे पूरी नजर रखी है और उन्होंने लंगर वहां खोले। न केवल वहां पर, यहाँ जो और दगियाना में संत मेला सिंह जी आश्रम उनका गुरुद्वारा साहब है, नानक नगर में है, इन सभी जगहों पर लंगर खोल दिए गए और ऐसे में खालसा एड भी काफी सक्रिय हुआ है, आया है। ये कोई पहली बात नहीं है। याद करिए 2014 का प्रलयकारी बाढ़ आई थी कश्मीर में, तो चार्टर्ड प्लेन दरबार साहब से चलते थे लंगर लेकर, और यहाँ जम्मू में भी खालसा एड ने अलग-अलग जगह सदैव ही, और सिख जो शिष्य है उसका काम ही सिखों का है कि जहां-जहां भी आवश्यकता है जरूरतमंदों को वो उन्होंने करना है। और ऐसे समय में आपको याद होगा पिछली बार जब कोरोना काल आया था तो राधा स्वामी सत्संग घर जितने भी देश भर में हैं वो भी आगे आए और उनकी प्रशंसनीय भूमिका सभी याद करते हैं, प्रधानमंत्री से लेकर अलग-अलग राज्यों के चीफ मिनिस्टर और केंद्र शासित प्रदेशों में कई तैनात लेफ्टिनेंट गवर्नर भी। ये एक अच्छी बात है। इधर पूरी तरीके से प्रशासन अलर्ट है, माउंटेन रेस्क्यू टीम जो है वो पूरी तरीके से तैयार है। आइए एक बार फिर उन सैनिकों को श्रद्धा सुमन है जिन्होंने एक बार फिर अपनी जान पर खेलकर अपने प्राणों की आहुति दे दी, मगर पुंछ के स्वर्ण कोट में कुछ जो लोग डूब गए थे उनको बचाने के लिए दो सैनिकों ने, एक नायब सूबेदार साहब और एक लांस नायक और टीम थी, बचाने के लिए वो उसी दरिया में कूदे और उन्होंने महिलाओं को बचाया। बचाने के बाद जब वापस आ रहे थे तो वो दोनों पानी का फिर एक तेज ऐसा बहाव आया, दोनों को बहा कर ले गया और उनके अब दोनों के पार्थिव शरीर यानी कि बलिदानी शव मिल गए हैं। उनको आज उनके पैतृक गांव में भेजा जाएगा और ये पंजाब के हैं और उनको सभी को श्रद्धा सुमन जो है DAINIK STATE SAMACHAR प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ओर से भी सशक्त नमन है जो देश की सेवा कर रहे हैं, चाहे आंतरिक सुरक्षा का मामला हो या भारत माता की सीमाओं का मामला हो, तभी तुम चैन से सोते हैं। और पड़ोसी देश, क्योंकि जब भी होता है पड़ोसी, जब आपके घर में तकलीफ है तो पड़ोसी की स्वाभाविक होनी है, इसीलिए पड़ोसी देश में पाकिस्तान में अभी तक बाढ़ से जो खबर आई है 76 लोग मारे गए हैं और इसमें कई जो घर तबाह हो चुके हैं प्रलयकारी बाढ़ से। जहां तक और हम कुछ अब समाचारों की बात करते हैं तो उसमें हम खास करके बात करेंगे रेल ट्रैक की। मैंने आपको बता दिया जानी बहुत नुकसान हुआ है, वो भी आपके सामने क्लियर हो गई है। अब इसके आगे हम बात करें कि पड़ोसी बदले नहीं जाते, सदैव ही अब सब कहते थे, और पड़ोसी जब बदले नहीं जाते और वो पड़ोसी वही नापाक साजिशें लगातार कर रहा है। और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई जिसके नापाक इरादे भारत हमेशा विफल करता आ रहा है और वो कर भी रहा है। और ऐसे में फिर एक खबर आई है जिससे बात स्पष्ट हो गई है कि अब पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई अभी भी नापाक इरादे कर रही है और उसमें एक बार फिर से आज़ादी समर्थक नारा देने वाले, कत्ल करने वाले आतंकवादी बने गुट।
जेकेएलएफ का अब फिर वो एक्टिव सदस्य होने शुरू हो गए हैं। हालाँकि यासीन मलिक जो इसके सुप्रीमो हैं वो इस समय तिहाड़ जेल में बंद हैं, उन पर कई केस चल रहे हैं। रिकॉर्ड जो बताता है, खास करके इसको खबर को जो मैंने लिया है वो दो समाचार पत्रों में है। और दर्शकों, खबर में आपको कई खबरें मनगढ़ंत होती हैं, कयास की होती हैं। हर वो हर एक मीडिया संस्थान की कभी-कभी कुछ मजबूरियाँ होती हैं या अनुभव की कमी होती है। मगर कुछ ऐसे समाचार हैं जो पिछले साढ़े तीन दशक से ज़्यादा मैं भी जम्मू कश्मीर में सक्रिय भूमिका एक चौथे प्रहरी की निभा रहा हूँ। उसमें कुछ ऐसे समाचार पत्र हैं, अगर उनके उन राष्ट्रीय समाचार पत्रों के या क्षेत्रीय समाचार पत्रों के पत्रकार लिखते हैं तो अनुभव लग जाता है कि इनका अनुभव। ऐसी ही खबर दो समाचार पत्रों में छपी है, दैनिक जागरण और अमर उजाला। अमर उजाला में दैनिक जागरण के ब्यूरो चीफ जो ज़्यादा तैनाती उनकी कश्मीर में होती है और अच्छी महारत है, लंबे समय से मैं देखता आ रहा हूँ, वो भी लगभग ढाई दशक से पत्रकारिता में है। और उन नवीन नवाज ने एक बहुत खबर लिखी है कि जेएलएफ जेकेएलएफ ने अपने पुराने सारे एक्टिव किए हैं और salute to Jammu Kashmir police, security forces, intelligence agencies, ऐसे 36 लोगों को हिरासत में लिया है जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के कहने पर यहाँ पर एक बार फिर से आतंकवाद को और सक्रिय करने के लिए जुटे थे। और इसमें बड़े-बड़े धुरंधर जो नेता थे, अलगाववादी नेता थे, आतंकवादी नेता थे, उनकी संतानें हैं। इसमें से मौलाना अब्बास अंसारी का बेटा भी है और मसरूर अब्बास एक्स कमांडर है, नाना जी और सलीम भी है। डेमोक्रेटिक पीपल मूवमेंट के चेयरमैन फिरदौस शाह भी हैं। अब्दुल गनी भट्ट एक अलगाववादी नेता थे और उनका बेटा जहांगीर अहमद भट्ट और यासीन मलिक के दो नज़दीकी यासीन भट्ट, ये भी पुलिस ने इनको हिरासत में लिया है। और जहां पुलिस स्टेशन ने गांधी इनको श्रीनगर में रखा गया, वहां कड़ी चौकसी कर दी, इनसे पूछताछ कर ली है। पूछताछ पहले ही पूरी सबूत कर ली थी कि किस तरीके से ये लगातार आतंकवाद को बढ़ाने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। और मगर अब इतनी हमारी सिक्योरिटी एजेंसी, हमारा नेटवर्क इतना स्ट्रांग है कि वो बच नहीं सकते। ये बात अलग है, इनकी गिरफ्तारी पर कुछ ना कुछ जो जम्मू कश्मीर के कुछ राजनीतिक दल हैं, हालाँकि उन्होंने भी संविधान की कसम खाई है कि वो देश की एकता, प्रभुसत्ता, अखंडता के लिए सब कुछ करेंगे, मगर बहुत जल्दी आप देखेंगे इन्हीं में से कुछ राजनीतिक नेताओं का बयान आने शुरू हो गए कि पुलिस या सुरक्षा बल जाति कर रहे हैं, मगर ऐसा कोई बात नहीं मिली। पूरा सबूत के बाद इन लोगों को लिया गया है।
अब दर्शकों, समाचारों के साथ विश्लेषण भी जो मैं साथ साथ आपको करता हूं, उसमें एक प्रशासन ने बहुत अच्छे कदम लिए हैं, हमें उन्हें प्रशंसनीय है, परंतु कुछ ऐसा और किया जा सकता था। उदाहरण, इस समय वार्षिक बाबा अमरनाथ यात्रा जो चल रही है उसमें रुकावट आ गई है, उसको अगर मैं बात करूं तो कुछ ऐसी जरूर बातें हुई हैं। अगर प्रशासन ने कदम उठाए हैं, मगर ये कदम अगर युद्ध स्तरीय उठा जाते तो बात कुछ और होती। अब आप देखें कि सबसे बड़ी समस्या क्या नजर आ रही है। आप दर्शकों देखें कि इस समय जम्मू में, जम्मू का जीवन भी ठहर गया है वार्षिक बाबा अमरनाथ यात्रियों के वाहन वगैरह आने से, और कई बार अनेकों उंगलियां उठी हैं स्मार्ट सिटी के काम पर और सारे ही दुखी हैं। जो स्मार्ट सिटी तो नहीं हुआ, स्मार्ट कहीं नजर नहीं आता और चीजें नजर आता। कई ऐसे हमारे सोशल मीडिया जो बहुत एक्टिव है जम्मू में, वो लगातार आप सब दर्शकों को अवगत करवा रहा है। और ऐसे में पूरा इस समय चौक लग गया है। एक समय था जब त्रिकुटा नगर से हम जाते हुए, छन्नी हिम्मत से आते हुए, गांधीनगर से आते हुए, जो खास करके ग्रीन बेल्ट पार था, ये बड़ा सुखद था, मगर वो अब इतने प्रदूषण में हो गया है। यहाँ पर ज़्यादा बहुत धन्याढ़ आबादी है और कुछ कमर्शियल्स भी बिल्डिंग बन गई हैं। उसका कारण है पहले जहाँ यहाँ वाहन चलते थे उससे कई ज़्यादा वाहन चलने लगे हैं, और जो बहुत ज़्यादा अपने आप को कहते हैं हमने बहुत कुछ किया स्मार्ट सिटी ने और नगर पालिका ने, मगर वो सब झूठ का पर्दा उनका उठ गया है। सात चौराहों में रेड सिग्नल गायब है, उधर ग्रीन होने में भी लंबा लंबा इंतजार करना पड़ता है। अब आरोपों प्रत्यारोपों का सिलसिला शुरू हो गया है। दर्शकों, जब भी कोई खबर बनाई जाती है, चाहे प्रिंट के लिए इलेक्ट्रॉनिक के लिए, जो पत्रकारिता का दायित्व बनता है उस बारे में संबंधित विभाग से पूछे। तो जो समाचार छपा है उन्होंने कोशिश की और उसमें DAINIK STATE SAMACHAR भी शामिल है। उन्होंने संबंधित अधिकारियों से पूछा कि या तो ट्रैफिक की जिम्मेदारी है या नगर पालिका की है या स्मार्ट सिटी की है। ये एक दूसरे पर बात कर रहे हैं। ट्रैफिक जो जम्मू कश्मीर जम्मू पुलिस में एसएसपी ट्रैफिक हैं, उनका फैजल कुरैशी से जब बात की गई, उन्होंने कहा साहब ये हमारा नहीं, ये निगम का है। अब निगम कहता है कि साहब हमने तो इसके लिए ऑलरेडी सिस्टम बना दिया है, वो स्मार्ट सिटी पर थोपते हैं, मगर हुआ कि इनकी आपस में तनातनी से पूरा जम्मू क्यास में पड़ा हुआ है। ऐसे में अगर मजीन में बहुत बड़ा हमारा तिरुपति बालाजी का मंदिर बना है, एक नया इतिहास बना है जो हमेशा याद रखा जाएगा कि जम्मू जो मंदिरों का शहर और साथ ही साथ विकास की नगरी है, और उसमें तिरुपति बालाजी का भी बहुत बड़ा योगदान हुआ है। आने वाले समय में ये भी एक आकर्षण का केंद्र बनेगा, धार्मिक आस्था होगी। यहीं पर इसी को देखते हुए प्रशासन ने वार्षिक बाबा अमरनाथ की यात्रा के लिए वहां पर बाकायदा एक नींव पत्थर महामहिम उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किया था। बहुत अच्छी बात है। और ऐसे में उधर से रायका में भी जहाँ हाई कोर्ट बनने के लिए बहुत कुछ किया गया, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चीफ जस्टिस ने इसका वहाँ पर आधारशिला रखी थी और कई इसका विरोध भी उठा था। यहाँ तक कि जो वकील साहिबान है, बार एसोसिएशन भी दो जगह बट गए, एक हाँ करता है, एक ना करता है। कईयों का ये विचार था अगर यहाँ पर रायका में सुप्रीम को हाई कोर्ट की बिल्डिंग बनाने की जगह करोड़ों रुपए इसमें लगे हैं, कई जंगल काटे जाएंगे, अगर ये हाई कोर्ट की जगह यहाँ पर भी एक और ऐसा कोई सिस्टम बना दिया जाता कि वहां पर यात्री ले गए, हालांकि बालाजी के पास यात्री निवास के तिरुपति के पास बनाने के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, मगर ऐसे में प्रशासन कर तो रहा है, मगर इसके साथ साथ अगर इस समय प्रशासन को यह भी चाहिए कि बहुत से और बैंक्वेट हॉल हैं, कैसे उसमें कई धार्मिक व्यक्ति के मालिक भी हैं, वो ने आप यहाँ रह सकते हैं, क्योंकि अभी आने वाले समय में बारिश की संभावना ज़्यादा है और ऐसे में अभी ये मौका है कि अभी इससे हम एक सीख लें और जितनी जल्दी हो सके यहाँ पर तिरुपति बालाजी के पास जो यात्री निवास है वो पूरी जल्दी से जल्दी बन जाए कि अगले साल इसकी हमें ये इस समय मुसीबत है वो अगले साल यात्रियों को ना आए। और ख़ास करके जिस तरीके की ट्रैफिक व्यवस्था है, हालांकि we salute to all traffic constable, traffic department, police department और पुलिस डिपार्टमेंट जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस के साथ साथ जो आर्मड पुलिस भी लगी हुई है, उनको भी we salute, किस तरीके से दिन रात काम करते हैं। इस समय अगर कहीं भी उनकी ड्यूटी है वो 12 से 16 घंटे, 18 घंटे भी हो रही है। और आपको तो मालूम है अब महिला पुलिस भी रात को भी ड्यूटी पर नाकों पर होती है, तो हमें अपनी महिलाओं पर भी बहुत अभिमान है जो जम्मू कश्मीर पुलिस में है। तो दर्शकों, कुल मिलाकर अगर हम बात करें, ये पूरी जो स्थिति बनी है इसके लिए जो अवलोकन किया है और भी समाचार जो होते हैं हम आपको लगातार बताते रहते हैं। फिलहाल 10 जुलाई के DAINIK STATE SAMACHAR इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया का ये सुबह का जो कार्यक्रम मैं लेकर आया हूं उसकी यहीं समाप्ति करता हूं। कई और कार्यक्रम जो जनता से जुड़े हैं, समाज से जुड़े हैं, वो ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर की कहावत को यथार्थ करते हुए अपना मैं दायित्व निभाता रहूंगा। नमस्कार।